नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Lalit Kumar Gangele अपने इस चैनल की एक और वीडियो में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का जो वीडियो है ये है fibroid in breast या फिर tumour in breast के बारे में। तो हो सकता है कि वीडियो हल्का सा आपको लंबा लगे, तो इसलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि वीडियो है tumour in the breast के बारे में, तो इसको कई सिनोनेम्स से जाना जाता है कि tumour in the breast, fibroid in the breast, स्तन की गठान, non malignant tumour of breast या बिनाइन tumour of breast. तो सबसे पहले जब भी हम एक tumour की बात कर रहे होते हैं कि whenever we are talking about any tumour overgrowth, तो यहाँ पे एक चीज समझने वाली है कि सब फर्ज करिए कि हम ये बात कर रहे हैं नॉन मैलिग्नेंट tumour के बारे में, कि जो ऐसा tumour जो कभी भी मैलिग्नेंसी या फिर कैंसर की तरफ नहीं जाता। तो अब सवाल यह है कि कोई अगर लेडी का हम एग्जांपल लें, एक हाइपोथेटिकल एग्जांपल, जिनकी breast कैंसर से मौत हो चुकी है, तो उनकी भी जो बीमारी थी वो कहीं ना कहीं एक tumour से ही स्टार्ट हुई थी ना। मतलब मेरे कहने का मतलब है कि कोई भी ऐसी ग्रोथ जो भविष्य में कैंसर बनेगी या फिर वो मैलिग्नेंट ग्रोथ बनेगी, जिसके अंदर आपको रेडियोथेरेपी, कीमोथेरेपी करनी पड़ती है और अल्टीमेटली वो पेशेंट की जान ले लेती है। दोस्तों, वो सारे कैंसर के केसेस की जो शुरुआत होती है वो एक tumour से होती है। तो यहाँ पे एक चीज लाजमी हो जाती है कि whenever we are talking about any tumour in the any organ, हम किसी भी ऑर्गन में किसी भी tumour की बात कर रहे होते हैं तो हमको उसका क्लिनिकल क्लासिफिकेशन सबसे पहले पता होना चाहिए। और आप सभी दर्शकों से मैं विनती कर रहा हूं कि मेरे वीडियो को ढंग से देखें, शुरू से आखिरी तक एक एक लाइन के ऊपर ध्यान दें, क्योंकि होता क्या है कि गूगल पे बहुत से लोग सर्च कर रहे हैं। अब किसी के स्तन में गठान थे, उनने अपने घर में महिला को नहीं बताया कि उनको कैंसर है, जबकि डॉक्टर ने उनको बता दिया था कि उनको कैंसर है। अब वो अगर गूगल पे सर्च करेंगी और ये वीडियो देखेंगी और इन मेडिसिन का सेवन करने की कोशिश करेंगी तो शायद वो काम ना करें। मतलब कहने का है कि इसको हम कई नाम से जानते हैं आम बोलचाल की भाषा में कि स्तन की गठान, non malignant tumour of breast, tumour in the breast, है ना, fibroid in the breast, ये सब तो इसके नाम है। बट दोस्तों इसका जो क्लिनिकल नेम है, जो क्लिनिकल टेक्निकल, इसका क्लिनिको टेक्निकल नेम है, that is the fibroadenoma. तो जी हाँ दोस्तों, ये जो वीडियो है this is regarding the fibroadenoma. ये fibroadenoma के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। और fibroadenoma जो होता है उसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक समझ लीजिए। तो बिना किसी जांच के भी अगर ये आपको है, अगर आपने ये वीडियो देखा और इन कैरेक्टरिस्टिक को समझा है, तो आप इस बात का एक छोटा सा अंदाजा पक्का लगा सकते हैं कि आपको fibroadenoma है या फिर कोई और tumour है। सबसे पहली चीज कि fibroadenoma सबसे कॉमनली पाया जाता है 20 से 30 ईयर्स के गर्ल्स के ब्रैकेट में। मतलब जो 20 से 30 साल की जो बच्चियां हैं, लड़कियां, ये उनके अंदर सबसे पहले तो पाया जाता है। सबसे कॉमनली 99.9% अगर ये पाया जाएगा तो 20 से 30 साल की यंग गर्ल के अंदर ही पाया जाएगा। दूसरी बात, ये एक एजेड लेडी, मेनोपॉजल लेडी में, ऐसी महिला जो 40-45 साल की हैं, जो मेनोपॉज से गुजर रही हैं या फिर मेनोपॉज जिनका हो चुका है, उनके अंदर इसके पाए जाने के चांसेस बिल्कुल नगण्य हैं, शून्य। तो ये फाइब्रोएडिनोमा का पहला कैरेक्टरिस्टिक है कि ये यंग गर्ल्स में 20 से 30 साल की उम्र की लड़कियों में पाया जाता है। ये एडल्ट जो मेनोपॉजल लेडी है, जिनका मेनोपॉज चल रहा है या हो चुका है, 40, 45, 50 साल की महिलाओं में बिल्कुल नहीं पाया जाएगा। दूसरा पॉइंट। तीसरा पॉइंट, एक कंडीशन है कि 40-45 साल की उम्र की महिलाओं में सिर्फ ये एक कंडीशन में पाया जाएगा, और वो है कि आप लोग जैसा कि जानते हैं कि आजकल मेनोपॉज बड़ा तकलीफदेह होता है। पहले मेनोपॉज, आज से कुछ 10-20 साल पहले मेनोपॉज कब आता था महिला को पता भी नहीं चलता था, बट आज की डेट के अंदर मेनोपॉज की ये स्थिति है कि उसके अंदर मेनोपॉजल हेमरेज होता है, एक एक महीने तक ब्लीडिंग चलती है, बहुत सारी परेशानियां होती हैं। और इन परेशानियों से बचने के लिए जो महिला गायनिक मेडिसिन के ऊपर है, गायनेकोलॉजिकल डॉक्टर के द्वारा दी गई हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी एचआरटी की दवाएं जो ले रही हैं, उन महिलाओं के अंदर, सिर्फ उन महिलाओं के अंदर जो मेनोपॉज के अंदर एचआरटी ट्रीटमेंट ले रही हैं, हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी, सिर्फ उनके अंदर एक चांस थोड़ा बहुत बनता है कि उनके अंदर फाइब्रोएडिनोमा दिखे। ये इकलौती कंडीशन है, otherwise you will never ever going to find the case of fibroadenoma in the lady whose age is 40 to 50 and who is suffering from the climacteric period और मेनोपॉज। तो अब सबसे पहली चीज ये हमने समझी कि भाई फाइब्रोएडिनोमा क्या है। दूसरा जो चौथा कैरेक्टरिस्टिक है इसका कि फाइब्रोएडिनोमा, बहुत अच्छी खबर है उन सभी दर्शकों के लिए जो इस वीडियो को देख रहे हैं, उन सभी महिलाएं, वो सभी लड़कियां जिनको ये फाइब्रोएडिनोमा है। तो अगर आपके पास रिपोर्ट है कि आपको सोनोमेमोग्राफी में फाइब्रोएडिनोमा निकला है तो बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए, क्योंकि 99.9% केसेस के अंदर it is absolutely non malignant tumour. ये बिनाइन ट्यूमर है, इसका मैलिग्नेंसी और कैंसर से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं होता है, है ना। और इसलिए इसकी डेफिनेशन में एक चीज कही जाती है कि जो फाइब्रोएडिनोमा होता है ये सबसे मोस्ट कॉमनली पाए जाने वाला ब्रेस्ट ट्यूमर है जो कि पाया जाता है 20 से 30 साल की लड़कियों के अंदर, और ये नॉन मैलिग्नेंट है, बिनाइन ग्रोथ है, इसका कैंसर होने के इसके अंदर चांसेस शून्य के बराबर हैं। मतलब 99.9% केसेस के अंदर ये जो ग्रोथ है ये होती है नॉन कैंसरस। तो चलिए आप सबको इस बात का बहुत बहुत बधाई। अब हम आते हैं इसके ऊपर कारण पे कि देखिए as per the modern medicine जो हमने रिसर्च करी है इसके ऊपर, जो हमने गायनिक में पढ़ करके आए हैं, उसके हिसाब से मॉडर्न मेडिसिन को इसका कोई भी अंदाजा नहीं है कि ये क्यों होता है, इसका कोई भी इटियोलॉजी नहीं पता। But being a doctor and being the age group, जिस एज ग्रुप के अंदर हम इसको देख रहे हैं, हमने क्या बोला कि 20 से 30 साल की लड़की के अंदर पाया जाएगा, 40 से 50 साल की महिला के अंदर नहीं पाया जाएगा। तो इन दोनों एज, एज ग्रुप में, ये दोनों एज ब्रैकेट में डिफरेंस क्या है दोस्तों? इन एज ब्रैकेट के अंदर जो डिफरेंस है ये दोनों एज ब्रैकेट में 20 से 30 साल और 40 से 50 साल, ये सिर्फ एक डिफरेंस है कि 20 से 30 साल की लेडी अपनी रिप्रोडक्टिव एज में है और 40 से 50 साल की महिला अपनी रिप्रोडक्टिव एज के बाहर आ चुकी है। 20 से 30 साल की लेडी के अंदर हार्मोन्स अभी भी हैं, हार्मोन्स हैं क्योंकि वो जवान महिला है। वहीं 40 से 50 साल की जो महिला है उनके अंदर क्योंकि मेनोपॉज हो चुका है तो हार्मोन्स खत्म हो चुके। तो कहीं ना कहीं बीइंग अ इंटेलेक्चुअल डॉक्टर हमको ये लगता है और मॉडर्न मेडिसिन भी इस बात से सहमत है कि ये हार्मोन्स के प्रभाव के कारण होती है। मतलब इसके होने के लिए जो दो फॉरमोस्ट रिक्वायरमेंट है कि पहली तो महिला जो है हार्मोनल एज में, रिप्रोडक्टिव एज में हो, जो कि वो होती है 20 से 30 साल में। और दूसरी चीज, अगर ये सिर्फ हार्मोन्स के कारण होता तो हर दूसरी महिला इसकी शिकार होती। तो जो इसका मेन कारण है कि एक रिप्रोडक्टिव एज की महिला के अंदर दोस्तों जब भी हार्मोनल इंबैलेंस की सिचुएशन बनती है बॉडी के अंदर, तो वो हार्मोनल इंबैलेंस के कारण कहीं ना कहीं ये ब्रेस्ट में एडिनोमा, fibroadenoma का ट्यूमर बनता है। ऐसा मेरा मानना है कि रिप्रोडक्टिव एज के अंदर जब महिला के अंदर हार्मोन्स हैं, वो रिप्रोडक्टिव एज में है और उस एज में किसी भी प्रकार का एक, एक बहुत ही पिक्यूलियर, एक बहुत ही स्पेशल टाइप का जब हार्मोनल इंबैलेंस होता है तब दोस्तों जाकर के बनता है fibroadenoma उस महिला। और यही कारण है कि क्योंकि रिप्रोडक्टिव एज खत्म होने के बाद, मेनोपॉज के बाद हार्मोन्स खत्म हो जाते हैं, तो क्योंकि हार्मोन ही नहीं है शरीर में, और जब हार्मोन ही नहीं होगा तो उनके बीच का म्यूचुअल इम्बैलेंस होने का कोई चांस नहीं है। और यही कारण है कि मेनोपॉजल लेडी के अंदर ये इनफ्रिक्वेंट पाए जाते हैं, ये नहीं पाए जाते, नहीं के बराबर, ठीक है ना। तो अब हमने ये जाना कि ये क्या है, ये क्यों है, इसको कितने नाम से पुकारते हैं, इसके पीछे के होने का क्या कारण है। अब अगला जो पॉइंट आता है इस वीडियो के अंदर ये है कि कुछ क्या अलार्मिंग पॉइंट हैं जिनके ऊपर इनिशिएटिव लेना चाहिए एक महिला को तुरंत, बिल्कुल है। वैसे तो आप लोग जानते हैं कि इसका कोर्स ऐसा होता है कि आमतौर पे fibroadenoma सालों तक, दशकों तक ब्रेस्ट के अंदर पड़ा रहता है। हो सके 10 साल में वो थोड़ा बहुत ग्रोथ करेगा, पर उसके अंदर बहुत एक्टिविटी नहीं होती है, उसके अंदर बहुत ज्यादा कुछ सेंसेशंस नहीं होते, उसके अंदर पेन नहीं होते। ये जो fibroadenoma होता है, इसका जो टेक्सचर होता है ये स्मूथ होता है, सराउंडेड मतलब राउंड सर्कुलर शेप में होता है, स्मूथ होता है, और ये ब्रेस्ट के अंदर, ब्रेस्ट के मैटर के अंदर इजीली मूवेबल होता है। मतलब जब आप इसको पल्पेट करोगे ना, इसको जब पल्पेट करोगे महसूस करने को कि कितना बड़ा है, तो जब आप इसको दबाओगे तो ये ऐसे फिसल के अंदर इतना स्मूथ होता है और इतना सर्कुलर होता है कि ब्रेस्ट के अंदर इजीली मूवेबल होगा, वो छिटक छिटक जाएगा आपके हाथ। तो अगर मेरी जितनी भी दर्शक देख रही हैं, अगर आपको इस तरह का कुछ है तो ये fibroadenoma हो सकता है। और इसको कंफर्म करने के लिए जो इकलौता सबसे विश्वसनीय इन्वेस्टिगेशन है वो होती है सोनोग्राफी ऑफ द ब्रेस्ट, जिसको बोलते हैं सोनोमेमोग्राफी। तो आप सोनोमेमोग्राफी कराइए और सोनोमेमोग्राफी के अंदर it will get definitely clear that whether you are suffering from the fibroadenoma या फिर कोई अदर ट्यूमर। अब उस अलार्मिंग पॉइंट की बात करते हैं कि वो कौन सा अलार्मिंग पॉइंट है जिसपे एक महिला को बहुत सतर्क हो जाना चाहिए। एग्जाम्पल लेते हैं कि उनको पंद्रह साल से ब्रेस्ट के अंदर ट्यूमर था, वो ऑन एंड ऑफ इलाज करा रही थी, कोई रिजल्ट नहीं आ रहा था। फिर उनने at least at the end of ten year उनने सोचा कि यार चलो छोड़ो, इससे कुछ हो भी नहीं रहा, डॉक्टर भी बोल रहे हैं कि ऑपरेशन करना होगा तो कर देंगे, पर इससे कोई दिक्कत नहीं है, तो पड़े रहते हैं या आमतौर पर पाए जाते हैं कई महिलाओं को, तो सब ब्ला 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 बहुत सारी बातें होंगी। एकदम से इन महिला को पता चला कि इनके जिस जिस ब्रेस्ट के अंदर ट्यूमर था उसके एडजेसेंट एक्सिला के अंदर ग्लैंड का बड़ा होने लग गई। मतलब एक दिन वो ऐसे ही पल्पेट कर रही थी तो उनको एक एनलार्ज्ड ग्लैंड दिखी उनकी एक्सिलरी रीजन में। दोस्तों ये एक बहुत अलार्मिंग पॉइंट है, specially in the case of fibroadenoma, कि फाइब्रोएडिनोमा के केस के अंदर जब रीजनल लिम्फ नोड्स बढ़ने लगे तो इसका मतलब आप समझ जाइए कि आपका ये फाइब्री फाइब्रोएडिनोमा कुछ समय में बहुत बुरी स्थिति ले सकता है। ऐसे केस में जिनके अंदर फाइब्रोएडिनोमा सालों से पड़ा था, कुछ नहीं कह रहा था, उनकी एक्सिलरी ग्लैंड एनलार्ज हुई, दोस्तों ऐसे केस के अंदर there are chances कि ये फाइब्रोएडिनोमा कैंसर में भी बदल सकता है। तो इस चीज का आप ध्यान रखें और समय पे इसका इलाज करें। अब एलोपैथी में कोई ट्रीटमेंट नहीं है। इनिशियली ये लोग क्या है, हार्मोनल थेरेपी से कुछ कोशिशें करते हैं, कुछ हार्मोन्स देते हैं आर्टिफिशियली बैलेंस सही करने के लिए, बट उससे कुछ होता जाता नहीं है। और उसके अलावा अब आते हैं हम सीधे होम्योपैथी में कि होम्योपैथी के अंदर कुछ ही महीने, मेरे ख्याल में चार से छह महीने के ट्रीटमेंट में आप अगर बहुत इंटेलिजेंट डॉक्टर से ट्रीटमेंट करा रहे हैं तो ये फाइब्रोएडिनोमा हंसते हंसते डिसॉल्व हो जाता है। और कितना ही क्रॉनिक हो, दो साल, चार साल, पांच साल, छह से आठ महीने के इलाज के अंदर ये डिपेंड करता है इलाज कितना लंबा चलेगा, इलाज उतना लंबा चलेगा जितनी लंबी बीमारी है। तो हम सीधे आते हैं इसके होम्योपैथिक उपचार में। The two most important medicine indicated in the case of the fibroadenoma of the breast are, the first one is the conium thirty. जी हाँ, कोनियम मैक्यूलेटम थर्टी पोटेंसी में four four pills three times a day. And the second medicine is the calcarea carb thirty potency. जी हाँ, कैल्केरिया कार्ब थर्टी पोटेंसी में उससे भी आपको चार चार गोली दिन भर में तीन बार लेना है, दोनों को सेपरेटली लेना है, अलग अलग शीशियों में शक्कर की गोलियों में बना करके दोनों का सेवन करना है, चार चार गोली दिन भर में तीन बार। इनिशियली आपको ये जो मेडिसिन है वो अपने, अगर आप as a common person, as a patient ये वीडियो देख रहे हैं तो आप इसको अपने होम्योपैथिक डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेंगे, उनसे चर्चा करने के बाद ही लेंगे। और अगर आप डॉक्टर हैं तो केयरफुल रिपर्टराइजेशन और स्टडी के बाद आप ये दो दवाएं अपने पेशेंट को दे सकते हैं। इनिशियली द फेज में, फर्स्ट फेज में जो ट्रीटमेंट चलेगा वो चलेगा at least for the two month, और टू मंथ में मैं पूरा विश्वास दिला रहा हूं कि you will get the very consolidate result. अगर वो रिजल्ट आपको मिलते हैं तो आने वाले तीन से चार महीने और इलाज करिए and you will get completely rid of this threatening disease which is known as the adenocarcinoma. तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका समय निकाल करके वीडियो से जुड़ने के लिए। आने वाले हफ्ते के इवेंट में और हर शनिवार को शाम को साढ़े चार बजे होने वाली लाइव स्ट्रीम में आप सबसे मुलाकात होती है। तब तक के लिए नमस्कार।